दोस्तों आग जो मैं दिखाने जा रहा हूँ वो होने वाला है इंट्रेस्टिंग और अभी मैं ड्यूटी के लिए रेडी हो रहा हूँ लेकिन उसके पहले मैं जो भी इंट्रेस्टिंग दिखाने जा रहा हूँ उसके बारे में एक मिनट का टाइम लेकर आपको बताना चाह नमस्कार दोस्तों मैं हूँ नेविगेटर रिशी और आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल अभी रात के आठ बजे हैं और मैं पोर्ट पे हूँ और मैं जाने वाला हूँ डूटी पर मैं आपको आज कुछ इंटरेस्टिंग दिखाने वाला हूँ अब जनरली आप लो उसका व्यू कैसा होता होगा तो मैं उसको ध्यान में रखते हुए मैं आउटर एरिया का व्यू अजहांसे मैं सिप चलाता हूँ अभी हम पोर्ट पे हैं तो बहुत सारे सिप दिखाए देंगे तो आप भी चलिए हमारे साथ डूटी पर कुछ नया और इंटरेस्टिंग दोस्तों मैं उस जगह पर पहुंच चुका हूँ और ये नजारा उस जगह का है जहां से सिप चलाता हूँ और जो आप ये मशीनरी देख रहे हैं इनके द्वारा ये सिप चलाया जाता है इस जगह को हमारी भासा में ब्रिज बोला जाता है अभी मैं मसींद्री के बारे में इतना ही वताना चाहूँगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और हमें आपको नाइट का सिन दिखाने के साथ साथ और बहुत कुछ दिखाना है तो दोस्तों मैं अभी ब्रिज से बाहर निकल कर आ गया हूँ और जो ये नजारा आप देख रहे हैं वो सिप के आउटर साइड से लिया गया है और जो ये लाइटिंग आप देख रहे हैं जो की दूसरे सिप्स की है और सबसे मज़ेदार बात तो ये है कि हम अभी सिप को बंदरगा से निकालने वाले हैं इसके बाद मैं आपको morning का scene दिखाऊंगा कि ship कैसे चलता है, ship का नजारा कैसे होता है और मेरा ship पर daily routine क्या रहता है अभी सुबह के 8 बज रहे हैं और मैं duty के लिए bridge पर जा रहा हूँ और वहाँ से दिखाऊंगा मैं आपको morning का scene ब्रिज पर मेरी morning green tea already रखी हुई है तो guys bridge पर हमेशा दो लोगों का होना जरूरी होता है ये मेरा assistant है जो की अभी binocular से lookout कर रहा है वेसे अभी open sea है तो ship चलाने में कोई दिक्कत नहीं है तो आईए हम भी binocular से दूर का नजारा देख लेते हैं जैसा कि हमने देखा यहां पर दूर दूर तक कोई ship दिखाई नहीं दे रहा है तो guys हम आपको थोड़ा थोड़ा bridge का scene दिखा देते हैं प्रिज से समुद्र का नजारा कितना सुन्दर लग रहा है थोड़ी देर यहां time spend करके हम आपको ship के top पर जाकर वो नजारा दिखाएंगे जहां पर लोग जाने के लिए सिर्फ सपनों में सौचते हैं कि प्रॉबाइब रहा हैं झाल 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 अभी दिन के 11 बजे हैं और मेरा टाइम हो गया है चाई पीने का तो चलिए सिप के टोब व्यू को हम चाई पीने के बाद दिखाएंगे जिसका आप बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं यह चेर है जहां से मैं लुकाउट करता हूँ क्योंकि आगे ट्राफिक का भी ध्यान रखना पड़ता है दोस्तो आप बिल्कुल ये मत समझेगा कि सिप प ट्राफिक होता है कभी कभी यहां पर भी ऐसे ट्राफिक का सामना करना पड़ता है और हमेशा चोकनना रहना पड़ता है मेरी चाए खत्मोने वाली है और हम आपको इसके बाद टोव व्यू दिखाने वाले हैं अब जो सिड़्ियां आपको दिखाई दे रही है उस पे चड़ कर हम उपर जाने वाले हैं और आपको एक पहतरीन नजारा दिखाने वाले हैं गुक्षार फट्राइ टा हम आपको ओना घरा ते पाएई लिएगार कहा ते बाद आपको ओना और फॉङगगगई लिएगएगई दिर्ण वाले हैं और नवाले हैं वाले हैैं तो दोस्तों जो नजारा आप देख रहे हैं वो रियली में ब्यूटिफुल है और जहां पर मैं खड़ा हूं उसे हैली डेक बोलते हैं मतलब हेलिकॉप्टर ने की उतरने की जगए तो दोस्तों आप भी मेरे साथ इस व्यूपर इंज्जोई कीजिए अब हम वापस नीचे की और चलते हैं क्योंकि अब हमारे ड्यूटि ओफ होने का टाइम हो गया है और दूसरे ड्यूटि ओफिसर के आने का टाइम हो गया है तो अब हम आपको दूसरे ड्यूटि ओफिसर से मिलवाएंगे और उसको ड्यूटि पे जो भी काम किया है और जो उनको उनकी ड्यूटि में करना है उसके बारे में बताएंगे तो चलिए दोस्तों अब हम प्रिश के अंदर एंटर कर रहे हैं यह जो duty officer हैं वो अल्रेडी आ चुके हैं और आब इन से हम हाई करेंगे हाई अब duty officer को जो भी work होगा वो उनको handover करेंगे अब हम work के बारे में discussion कर रहे हैं कि मैंने क्या work किया और उनको next के लिए क्या काम है और अब लंच का टाइम हो गया है तो मैं आज वेज विरिया नहीं खा रहा हूँ क्योंकि आज संडे है और शिप पे वेज विरिया नहीं खने का जो मज़ा है भी बहुत मज़ेदार है अब मेरा सोने का टाइम हो गया है क्योंकि मैं duty खत्म करने के बाद lunch करता हूँ और lunch करने के बाद सो जाता हूँ जैसा कि मैंने आपको बताया मेरी duty day and night 8 से 12 होती है तो मैं फिर रात की duty में ब्रिस पर आ गया हूँ और इसी के साथ हमारी journey 24 hours की यहीं खत्म होती है धन्यवाद तो दोस्तों हमें comment करके जरूर बताईए कि मेरी journey कैसी लगी आपको मेरे साथ कैसा अनुभव हुआ नेक्स वीडियो में जल्दी लेके आ रहा हूँ कुछ interesting के साथ दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो like, comment and share करें जै हिंद, जै भारत